बोल वैशाख महात्म की जय। आज मैं आपको बैसाख मास के छठे अध्याय की कथा सुना रहा हूँ। पांच अध्याय की कथा मैंने अपने चैनल पर डाल दी है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। देव ऋषि नारद जी कहने लगे, हे राजन, बैसाख मास सब धर्मों, तपों और मासों में श्रेष्ठ है। यह मैं तुमसे कहता हूँ। जल दान करने से, अन्न दान करने से और विष्णु पूजा से अनंत गुना फल प्राप्त होता है। आज मैं तुमको एक ब्राह्मण और छिपकली की कथा सुनाता हूँ। नारद जी कहते हैं कि इस प्राचीन काल में हेमांग नाम वाला एक राजा इक्ष्वाकु वंश में हुआ। वह ब्राह्मणों का बड़ा भक्त था, किसी की निंदा न करने वाला, शत्रुओं पर विजय करने वाला तथा जितेंद्र था। उसने इतने यज्ञ किए, कुशाओं से पृथ्वी ढक गई। उसने सौ भूमि अथवा स्वर्ण का दान देकर अनेक ब्राह्मणों को प्रसन्न किया। ऐसा कोई दान नहीं था जो उसने ना किया हो, परंतु कभी भी उसने बैसाख मास में जल दान नहीं किया। वह कहता था, यह सुलभ है, इसका दान करने से क्या फल मिलेगा। राजा ने लूले, लंगड़े, अंधे और जीविकाहीन ब्राह्मणों की सेवा किया करता था, परंतु वेदपाठी ब्राह्मणों की कभी सेवा नहीं किया करता था, न ही वह किसी साधु संत की सेवा किया करता था। विख्यात ब्राह्मणों की सेवा तो सभी करते हैं, यह कहकर के वह कहता था कि इनकी सेवा से क्या फल मिलेगा। अनपढ़, लूले, लंगड़े और दरिद्री दुर्गति के और यही दया के पात्र होते हैं। इस दोष के कारण तीन जन्म तक उसको चातक की योनि मिली, फिर एक जन्म में गिद्ध बना, फिर सात जन्म कुत्ते की योनि मिली, फिर एक राजा के महल में छिपकली की योनि में उत्पन्न हुआ। इस प्रकार उस राजा को मिथिलापुरी के राजा श्रुत कीर्ति के घर में छिपकली बनकर द्वार की चौखट पर कीड़ों को भक्षण करते हुए सतासी वर्ष बीत गए। एक समय शुद्धदेव ऋषि भूखे प्यासे दोपहर के समय मार्ग में थके हुए मिथिलापति के घर आए। ऋषि को देख राजा ने खड़े होकर उनका बड़ा सत्कार किया, मधुपर्क आदि करके उनका पूजन किया और उनके चरण धोकर अपने माथे पर उस जल को छिड़का। देवयोग से उस जल की एक बूंद पड़ते ही उसको अनेक योनियों के जन्म का ज्ञान हो गया और हाय कहने लगा कि हे ब्राह्मण देवता, आप मेरी रक्षा करें। छिपकली के ऐसे वचन सुनकर ब्राह्मण को बड़ा आश्चर्य हुआ और कहने लगा कि तुम कौन हो और क्यों इतना विलाप करता है? तो वो अपना सब वृतांत कहे, मैं तेरा उद्धार अवश्य करूंगा। ऋषि के ऐसे वचन सुनकर वह छिपकली कहने लगी, हे ब्राह्मण, मैं इक्ष्वाकु कुल में उत्पन्न हुआ हूं, मैं वेद शास्त्रों का ज्ञाता, मैंने अनेकों गौदान और यज्ञ किए तथा बहुत से कुएं, तालाब और बावड़ी बनवाई, अनेकों दान दिए और धर्म पूर्वक राज्य भी किया, तो भी मुझे स्वर्ग नहीं मिला।
तीन जन्म तक चातक, एक जन्म में गिद्ध, सात जन्म तक कुत्ते की योनि में रहा। अब छिपकली की योनि में हूँ। यह राजा आपका चरणोदक छिड़क रहा था, उसकी एक बूंद मुझ पर गिर गई, जिससे मुझे पूर्व जन्म का वृतांत स्मरण है और मेरे अनेकों पाप नाश हो गए। मुझको अट्ठाईस जन्म तक छिपकली की योनि भुगतनी पड़ेगी, सो मैं इस जन्म से डरता हूँ। अब आप कृपा करके कहिए कि मेरी दशा कैसे हुई। तब ऋषि ने अपने नेत्र चक्षु द्वारा सब कुछ जान लिया और कहने लगे कि मैं तुम्हारी बुरी योनि का कारण जानता हूँ। तुम जन्म देकर, ध्यान देकर सुनो, तुमने भगवान के प्यारे बैसाख मास में कभी भी जल दान नहीं किया। तुमने जल सुलभ जान यह समझ लिया, यह तो बिना मूल्य के ही मिलता है, और धूप व मार के प्यासे ब्राह्मणों को जल दान नहीं किया। महात्माओं की अवज्ञा की इस लोक और परलोक दोनों में दोनों तुमने बंगाल लिए। कहते हैं सज्जनों की पूजा ही धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष देने वाली है। इस प्रकार बहुत से कर्ता कर्तव्य को नहीं देखते। जैसे मंद आदमियों की संगति में कुछ फल नहीं मिलता, वैसे ही तीर्थ या मूर्ति पूजा से भी तत्काल फल नहीं मिलता है। परंतु महात्मा को दर्श, महात्मा के दर्शन मात्र से ही मनुष्य पवित्र हो जाता है। तुमने तो जल दान न दिया, साधुओं की सेवा भी नहीं की, इसी कारण तेरी यह दुर्गति हुई है। अब मैंने जो बैसाख मास के पुण्य किए हैं वह तेरे को दूंगा, उसी के फल से तेरी शांति होगी। इससे तेरे भूत, भविष्य और वर्तमान तीनों कालों के कर्मों के संस्कार दूर हो जाएंगे, पाप दूर हो जाएंगे। यह कहकर ऋषि ने जल स्पर्श कर एक दिन के बैसाख स्नान का फल उसको दे दिया। जल के छींटे लगते ही वह सब पापों से मुक्त होकर दिव्य रूप हो छिपकली का रूप त्याग कर दिव्य रूप धारण कर हाथ जोड़कर ऋषि की परिक्रमा करने लगा और ऋषि की आज्ञा लेकर स्वर्गलोक को चला गया और दस हजार वर्षों तक सुंदर भोगों को भोगता रहा। फिर इक्ष्वाकु वंश में ही महाप्रभावशाली काकुत्स्थ नाम से उत्पन्न हुआ और सात द्वीप पृथ्वी का राज्य करने लगा। हे राजन, बैसाख मास का इतना महत्व है। जो लोग बैसाख मास में जल दान नहीं करते उनके किए गए सारे कर्म निष्फल हो जाते हैं। इसलिए बैसाख के महीने में अन्नदान, जलदान, विष्णु पूजा, ब्राह्मण साधु संतों की पूजा, सेवा और श्रमदान ये अवश्य करने चाहिए। अगर बाहर जाकर के गंगा स्नान ना कर सके तो घर के जल में ही थोड़ी सी गंगा जल मिला करके ओम गंगाय नमः ऐसा कह करके स्नान करें, जिससे गंगा स्नान का फल प्राप्त हो जाता है। इसलिए प्रत्येक व्यक्ति को ध्यान रखना चाहिए और भूल से भी बैसाख मास में ऐसे कार्य नहीं करने चाहिए जिससे नीच योनि में जाना पड़े। बड़े भाग्य से बैसाख मास में ऐसे कर्म करने को मिलते हैं, तो प्रत्येक इंसान का दायित्व होता है वो अपने कर्म जरूर करें। यह बैसाख मास के छठे अध्याय की कथा थी। बोल राधा कृष्ण भगवान की जय। वीडियो को लाइक शेयर करें, कमेंट में ओम नमो भगवते वासुदेवाय जरूर लिखें।